क्वेश्चन कह रहा है जब एक साइकिल निर्माता साइकिल का विक्रय मूल्य 50% घटा देता है तो बिकने वाली साइकिलों की संख्या तेजी से 700 प्रतिशत बढ़ जाती है। आरंभ में अगर उसको 140% का लाभ होता था तो नया लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो हम लेट करते लेट कर लेते हैं। सबसे पहले वो एक ही साइकिल बेच रहा था, कितने में? 100 रुपये में। तो उसको कितना प्रॉफिट बन रहा था? 140% की, यानी ये हो जाएगा 240। अब बोल रहा है वो अपने एसपी में 50% को कम कर देता है। एसपी इसका 240 से 50% कम कर देंगे 120 हो जाएगा। तो इसका परिणाम क्या आता है, जो साइकिल पहले एक, एक साइकिल बिक रही थी उसमें 700% की इंक्रीमेंट हो जाती है, तो 700% इसका कितना हो जाएगा, 1 से 8 हो जाएगा। और एक साइकिल का हम लोग सीपी कितना लिए थे, 100, तो 8 साइकिल का सीपी कितना हो जाएगा, 800। अब एक साइकिल का एसपी कितना है, 120, तो 8 साइकिल का बारह अठे छियानवे नौ सौ साठ। अब देखिए टोटल क्या निकल के आया, 8 साइकिल का दाम 800 सीपी और एसपी 960, यानी डिफरेंस कितना आ गया 160। सीपी कितना है 800 और इंटू 100। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 20%। यही हमारा आंसर है।